हमारे खास मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज इसी श्रृंखला में हमारे साथ कवि रविंद्र बीकावत जी है। बीकावत साहब से इनकी जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, साथ ही इनकी जो काव्य रचना है ये इन्होंने कब से प्रारंभ की, इसके बारे में बखूबी हम बात करेंगे। आइए बात करते हैं रविंद्र जी बीकावत साहब से। बीकावत साहब, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार साहब।
बीकावत जी, आप अपने जीवन परिचय के बारे में हमारे दर्शकों को बताएं, आप कहाँ से हैं, शिक्षा कहाँ से हुई आप?
सर मेरा क्या है, वैसे मूल पैतृक गांव तो अंता के पास काचरी है और मेरा ननिहाल इधर कैथून साइड में अरलिया है, जहाँ पे मेरी मैं काफ़ी समय रहा हूँ।
जी।
और क्या नाम से जैसे <clears throat> ये साहित्य के प्रति मेरा प्रेरित होने के लिए जो नवीं दसवीं में जब हम पढ़ते थे तो उसी समय से क्या है मेरा अध्ययन में शुरू से ही जो एक रुचि थी, तो उस टाइम से एक तरह से मन में भाव उठते थे इस तरह के। जब मेरे को मैं कोटा आया तो यहाँ पर जो है मेरे को ऐसा जैसे पत्र पत्रिकाएँ वगैरह पढ़ने का मेरे को मिला और उसी समय से साहब मैंने कुछ रचनाक्रम शुरू किया। सांध्य दैनिक ललक, देश की धरती वगैरह वगैरह मेरी रचनाएं छपने लगी। और इसके बाद धीरे धीरे जैसे राजस्थान पत्रिका में मैं पढ़ता था, उसमें परिवार परिशिष्ट आता है, उसमें बाल कहानियाँ वगैरह इस तरह से छपती है, तो मैं कविता और बाल कहानियाँ कुछ भेजने लग गया। मेरी आ, आ, कविता भी छपी उसमें परिवार परिशिष्ट में, और मेरी कुछ कुछ बाल कहानियाँ भी छपी, बालंस में भी छपी है मेरी बाल कहानियाँ, और दैनिक नवज्योति में भी छपी है। इसके अलावा जो है और भी जैसे जो पत्रिका के जो दूसरे जो संस्करण है उनमें भी मेरी छपी है। गुजरात, अहमदाबाद से लेख वगैरह छपे हैं मेरे।
जी जी। इसके पीछे प्रेरणा स्रोत आपके कौन रहे?
प्रेरणा स्रोत तो सब सर यही है कि जब मैंने लिखना शुरू किया तो सबसे पहले तो मेरा पत्र पत्रिकाओं की तरफ ही रुझान रहा, और उसके बाद जब फिर जैसे क्या नाम से मैं ये 2001 के बाद लगभग गोष्ठियों में से जुड़ा मैं लोगों से, तो मेरा फिर जो दूसरी अपने कवि सम्मेलन और इस तरह के जो लेखन होता है कविताओं का, गीतों का, तो इस तरफ मेरा रुझान हुआ और मैं तब से फिर उधर लिखने लग गया। थोड़ा मेरा इधर से रुझान कम हो गया और मैं <clears throat> उसके बाद से लगभग सब लोगों से परिचय हुआ, आते जाते रहे, कभी कभार कवि सम्मेलनों में में भी गए।
जब आप पहली बार रविंद्र जी काव्य गोष्ठियों में आपने हिस्सा लिया होगा तो कई लोग आपसे बड़े जो साहित्यकार उसमें शरीक हुए होंगे, तो कैसा आपको महसूस हुआ, क्योंकि लेखनी का मामला था?
बिल्कुल बिल्कुल सर, आप जो करे हो सही करे हो। शुरू शुरू में अपन को देखो संकोच भी होता था, झिझक भी होती थी। जो बड़े लोग थे, जो स्थापित लोग थे, तो उनके सामने सुनाने में अपन को बहुत कुछ थोड़ा सा क्यों एक संकोच रहता था थोड़ा। फिर धीरे धीरे जब सबसे परिचय हो गया तो फिर वो संकोच बहुत कुछ खत्म हो गया। उसके बाद हम लोगों से बिल्कुल ऐसा, बिल्कुल एक पारिवारिक जैसा सब लोगों से अपना संबंध हो गया, तो वो संकोच जो इस तरह का भाव है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया साहब।
जी, तो आपने गद्य और पद्य दोनों लिखा?
हाँ सर, मैंने लिखने में तो गद्य और पद्य दोनों लिखा है, पर गद्य में जो मैंने लिखा है वो बाल कहानियाँ वगैरह है। वैसे वो मेरा प्रकाशित संग्रह कोई भी नहीं आया, वो सब मेरे पास पड़ी हुई है खाली, अगर मैं चाहूँ तो जैसे मैं छपवा सकता हूँ, पर सर उस उस तरफ से मेरा ध्यान हट गया।
जी जी,
पर भविष्य में मैं चाहूँगा कि वो भी जो है एक पुस्तक के रूप में सामने आए।
बिल्कुल बिल्कुल।
और कविताओं में तो इधर जो चल ही रहा है, लेख वगैरह में मैंने लिखे सर, राजस्थान पत्रिका वगैरह में छपे हैं मेरे लेख।
जी जी, कोई कविता हो आप सुनाए दर्शकों को।
सर मैं सबसे पहले अपने जल की महत्ता पर
सुनाइए।
कुछ दोहे प्रस्तुत कर रहा हूँ <clears throat> अपनी राजस्थानी भाषा मातृभाषा में।
जी,
<clears throat> जल जीवन जल जीवन छे जगत में, जल जीवन छे जगत में, जल जीवन आधार। हेरिया सुन पावगो मत ढोलो बेकार, हेरिया सुन पावगो मत ढोलो बेकार।
वाह, बहुत बढ़िया।
जल की महिमा जान ल्यो, जल की जानो बात, जल अनुपम अनमोल छे कुदरत की सौगात, जल अनुपम अनमोल छे कुदरत की सौगात। जल शिव को अभिषेक छे, जल गंगा की धार, जल चरणामत देव को भवसागर दे तार। और जल की एक खासियत साहब मैं बता रहा हूँ दोनों तरह की, कि आंसू बण आख्या ढूले, आंसू बण आख्या ढूले, करे उजागर पीर, हर से जद हिवड़ो घणो झर झर बहतो नीर, हर से जद हिवड़ो घणो झर झर बहतो नीर। नत के ही जल सू करे मनख सभी स्नान, लोठ्यो भर भगवान के करता पूजा ध्यान, लोठ्यो भर भगवान के करता पूजा ध्यान। और एक दो और देखिए। <clears throat> तन मन यो शीतल करे, तन मन यो शीतल करे, हर ले मन की पीर, उंदाड़ा में जद मले ठंडो ठंडो नीर, उंदाड़ा में जद मले।
बहुत बढ़िया बीकावत साहब, जल की महिमा आपने बताई, बहुत ही सुंदर रचना आपकी। बीकावत जी, पहली बार बड़ा मंच आपने कब साझा किया था?
बड़ा मंच तो सर जैसे हमारे गांव में जैसे कवि सम्मेलन वगैरह होते हैं, तो एक बार कवि सम्मेलन हुआ था गांव में, हमारे गांव में, और यहाँ से हम एक मेरे मित्र हैं उनको मैं साथ लेके गया था गांव में।
जी।
तो उस मंच पे जो है अपने दुर्गादान सिंह जी गौड़, मुकुटमणि राज जी, किशन जी वर्मा और बाबू बंजारा, चंदा पाराशर, मुरलीधर गौड़, ये इस तरह के जो थे।
जी। बिल्कुल गीत गाते हैं।
उसके बाद बाद में मेरे को मौके मिले कुछ, पर मेरा रुझान फिर ज़्यादातर इधर कवि सम्मेलनों की तरफ से थोड़ा वो नहीं रहा। हाँ, मेरा जो है केवल अपने गीत वगैरह साहित्य रचना में ही मेरा रहा।
बहुत बढ़िया। बीकावत जी, जब आज अ, मतलब कोई भी व्यक्ति लिखता है और लिख के वह एक कॉपी में उतारता है, जब वो किसी पत्र पत्रिका में पहली बार छपता है या दूरदर्शन या आकाशवाणी में जब उसकी रचना का प्रकाशन या प्रसारण होता है, तो उस समय आपको आपकी भी रचना ही छपी, कैसा महसूस हुआ था?
हम्म। हम्म। सर, अगर जैसे अपनी कोई रचना कहीं प्रकाशित होती है, एक अपने अंदर एक ऐसा इस तरह के भाव होते हैं कि अरे मेरी रचना छपी, और शुरू शुरू में तो कम से कम ये भाव मतलब इतना ज़्यादा होता है, इसकी तीव्रता इतनी ज़्यादा होती। जब राजस्थान पत्रिका में साहब मेरी एक कविता छपी थी मैन पृष्ठ पे रंगीन पे, उसमें परिवार परिशिष्ट में, और उस कविता के छपने के उपरांत मेरे पास जो है बहुत सी जगह से वो पोस्ट कार्ड चलते थे उस टाइम में, जो पोस्ट कार्ड आते थे ऐसे वैसे बच्चों के या जिसके भी कहानियाँ भी जब छपी मेरी, तो उसका भी जो प्रतिक्रिया स्वरूप मेरे पास जो पोस्ट कार्ड आते थे।
जी। हाँ।
और इसके अलावा जैसे अभी मान लो ये जागती जोत या क्या नाम से वो राजस्थानी की जो भी पत्रिकाएं हैं उनमें भी मेरी छपी है। तो जब अपनी रचना छपती है तो हमें ऐसा महसूस होता है कि नहीं, बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छा फील होता है।
यानी यानी और ज़्यादा लिखने की मतलब ललक होते थे।
हाँ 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 जी सर, जी सर, इसी इसी से अपन को आगे बढ़ने की प्रेरणा और मिलती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और आपका कोई कविता हो आप सुना।
हाँ सर, मैं जो है, मैं, मैंने एक सामाजिक इस पे पर्यावरण पे लेके एक रचना लिखी है, गीत है। गुजरात में जब क्या नाम से भूकंप आया, हाँ भुज में, गुजरात में भुज में भूकंप आया, तो एक तरह से अपने अंदर कुछ भाव जागृत हुए कि ये सब जो है हो रहा है ये हमारे मनुष्य की करनी की वजह से है।
भुज में।
हम जो प्रकृति का जो आ, बिल्कुल अति दोहन कर रहे हैं तो सब उसका परिणाम है। मैंने एक गीत लिखने का प्रयास किया है, इस संदर्भ में मैं आपको निवेदन कर रहा हूँ। <clears throat> दूषित हवा सु सांसा फूली, दूषित हवा सु सांसा फूली, छाती हाँ पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे। क्यों कापी साहब धरती? जंगल सारा आज उजाड़िया, जंगल सारा आज उजाड़िया, नार बगेड़ा दूर ताड़िया, चरणों टाका झाड़ उखाड़िया, गोमाता का कांकड़ फाड़िया, भूखी डोले भैंस बछेरिया, चारों पावन अब हेरिया, पॉलीथीन की दीखे ढेरिया, खेता की कोई न मेरिया। हर कल जुग में स्वार्थ लेखे, ई कल जुग में स्वार्थ लेके बन रो पापी रे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे। आज अंतर्राष्ट्रीय साइकिल दिवस है सर, तो आज के समय में साइकिल चलाना भी लोगों ने छोड़ दिया।
जी। बिल्कुल।
मैं कहना चाह रहा हूँ कि बाई सकल कुण आज चलावे, कार मोटरा अब न मावे, सड़कियां पे सरपट दौड़ावे, कतनो प्रदूषण फैलावे, रूख काट लिया भर लियो बाड़ो, डूंगर कर दियो आज उगाड़ो, होयो कतनो देख बगाड़ो, फेंक टरिया खाड धूंधाड़ो। हर ताप ताप बढ़ रयो अब धरती को, ताप बढ़ रयो अब धरती को, सब न व्यापी रे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे। ठाम ठाम कचरा सू भर दी, नंदिया सारी गंदली कर दी, पेड़ पाड़ बेज क्या कर दो कुंडो, जलजा फूग्यो चोको ऊंडो, हवा रोक दी सारी भाया, अतना ऊंचा भवन बनाया, शुद्ध हवा बिन तरसे काया, पण मन क्या ने दिखे माया। हर पर करती को दोहन कर, फिर भी उसकी इच्छा पूर्ण नहीं हुई। पर करती को दोहन करन मन साधा पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की। और इसका प्रभाव देखे साहब, खेता न या पीड़ा भोगी, खाद पटकता बन गया रोगी, मिट्टी की गुणवत्ता खोगी, उपजाऊ ची बंजर होगी, स्वाद शाग को भी यो खोयो, अन्न भी अब जहरीलो होयो, बीमारियां सु तंग हो रोयो, पायो जे न बोयो, हर पग पग पर मन क्या न सारी, पग पग पर मन क्या न सारी धरती ना पिरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे। और अगला बंद अगला बंद निवेदन कर रहा हूँ <clears throat> कि पाश्चात्य संगीत बजावे, साद्या में डीजे लगवावे, नाचे कूदे शोर मचावे, ध्वनि प्रदूषण फैलावे, रीत पराणी सबने छोड़ी, मनख्या ने मर्यादा तोड़ी, अटी उटी अब अरता फरता, खड़ा खड़ा ही भोजन करता, अरे अकदम सूझे ज्यादा भाग्यो, एकदम से विकास की दौड़ में अकदम सूझे ज्यादा भाग्यो, चढ़गी डाफी रे, मन क्या की करनी को फल जे धरती का पीरे, मन क्या की। और अंतिम निवेदन कर रहा हूं गीत का। <clears throat> ये प्रकृति हमारा पोषण करती है साहब, और इससे ही हम हमको सब कुछ मिलता है। मैं निवेदन कर रहा हूं कि पर करती च सबकी माई, पर करती च सबकी माई, पोषण सबको करती आई, पण मन क्या ने खूब सताई, जी सुई ने आंख दिखाई, प्राकृतिक जे विपदा आवे, कहर गजब को या बर पावे, रोद रूप अब या दर्शावे, मन क्या ताई सबक सखावे, अरे खुद नहीं मनुष्य ने, अरे खुद नहीं खुद के मरबा की, खुद नहीं खुद के मरबा की माला जा पीरे, मन क्या की करनी को पड़ जे धरती का पीरे।
बहुत सुंदर रचना बीकावत जी, पर्यावरण पे आपने वास्तव में आज जो देख रहे हैं वो आपने इस कविता के माध्यम से पूरा वर्णन जनता के सामने रखा, बहुत ही अच्छी बात है। बीकावत जी, आपने अब तक कितनी कविताओं का संकलन कर लिया?
सर मेरे पास वैसे गीत भी हैं सफिशेंट, पर मैं जैसे आजकल जैसे हाड़ौती जो अपनी मातृभाषा है तो अधिक हाँ मायड़ भाषा अधिकांशतः लेखन मेरा उसी में चल रहा है और मैं मुक्त छंद पे उसमें लिख रहा हूँ और हो सकता है बहुत जल्दी मैं अपनी एक इस उस, उस विधा में अपने एक पुस्तक ला पाऊँ।
मायड़ भाषा बहुत बढ़िया।
और ये जो गीत वगैरह तो है ही सही, हाँ, पर वो एक साहित्यिक विधा में मैं <clears throat> इस तरह का, इसके अलावा गज़लें भी है लिखी है मैंने हाडौती में बहुत सी।
बिल्कुल ऐसा माना जाता है कि जो साहित्य साहित्यकार होता है उसकी एक पुस्तक तो होनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल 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 साहब, वो एक एक पैमाना होता है कम से कम।
भाई एक
<laughs> आप सही कह रहे हो, आप सही कह रहे हो।
भाई रचना गुनगुनाना और वह प्रस्तुतिकरण करना वह अलग विषय होता है, क्योंकि समाज के हर पायदान पे पहुंचती है।
हाँ सही बात है, बिल्कुल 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 आप सही करो।
बीकावत साहब, आप की जो पुस्तक है वह साहित्य अकादमी से भी मतलब आर्थिक संबल मिलता है, तो इस तरह का क्या विचार है आपका पांडुलिपि वहाँ भेजने का?
हम्म हम्म। अब अब सर देखते हैं, वैसे मैं अभी वो तैयार कर रहा हूँ और लगभग रचनाएं हो चुकी है मेरी, पर जब वो पूरी हो जाएगी ना तब उस आगे की प्रक्रिया के बारे में <laughs> सोचूंगा सर।
जी जी,
अभी तो कम से कम उसको मैं मूल रूप में लाऊं, और जैसे जैसे लिख रहा हूँ मैं उसे मैं स्वयं ही कंप्यूटर पर टाइप भी कर रहा हूँ, फिर जहाँ भी जो प्रकाशक हो गए उनको दे देंगे अपन, अशुद्धियाँ नहीं रहेगी उससे।
बहुत बढ़िया। बिल्कुल। बीकावत जी, मायड़ भाषा में कई जो साहित्यकार लिख रहे हैं और लिखते जा रहे हैं, तो आप भी उसमें से एक हो।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो मायड़ भाषा क्यों को बढ़ावा देने के लिए आज जो साहित्यकार लिख रहे हैं तो वह उनमें आपका भाव क्या रहता है?
हम्म। हाँ सर मेरी बात सुनो, मायड़ भाषा में लिख रहे हैं, बहुत से लिख रहे हैं, लिखना भी चाहिए कम से कम।
जी
जो अपनी मायड़ भाषा है, अभी जैसे अपने मायड़ भाषा राजस्थानी है तो सभी और प्रदेश प्रदेशों की भाषाओं को मान्यता मिली हुई है, और अपने प्रदेश की भा, भाषा के साथ ये बहुत बड़ा भेदभाव है।
जी
वैसे लेखन बहुत हो रहा है, अपने मातृभाषा का साहित्य बहुत समृद्ध है, इसमें कोई वो कहीं कमी नहीं। और जो नई पीढ़ी में जो लिख रहे हैं लोग वो भी बहुत अच्छा लिख रहे हैं, गद्य में पद्य में हर विधा में लिखा जा रहा है।
बिल्कुल
बस यही है कि जैसे जब नए नए कुछ लिखते हैं तो वो उनमें क्या है कि वो जो वर्तनीगत या इस तरह के जो दोष होते हैं तो वो ज़रूर उनमें दोष होता है, तो उनमें सुधार करना चाहिए उन लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल
और मेरा तो ये कहना है कि साहब यथासंभव जितना हो सके अपनी मायड़ भाषा में लिखना चाहिए।
बिल्कुल,
और अभी जो मैं लिख रहा हूँ तो मैं भी लगभग लगभग मायड़ भाषा में चल रहा है मेरा।
बहुत बढ़िया। आपकी कोई बड़ी उपलब्धि रही हो कहीं, जैसे गोष्ठियों में रहे हो, आपको कोई पुरस्कार या कोई स्मृति चिन्ह वगैरह कुछ मिला हो तो?
आ, देखो सर ऐसा है कि अब इतनी बड़ी उपलब्धि तो नहीं रही, पर जैसे कभी कभार मंच पे हम कविता पढ़ते हैं, जैसे एक बार दशहरे में मैंने कविता पढ़ी थी तो कुछ लोगों को जब वो इतनी पसंद आती है तो मैं बहुत खुशी होती है।
जी
वो नगर सेठ थे बुद्ध सिंह बाफना जी, तो उन्होंने मेरे को माला वाला पढ़ाई।
बहुत बढ़िया। जी जी
और उसी तरह से जैसे कई बार अपन को जब इस तरह का कहीं से इतनी ज़्यादा वो प्रेरणा मिलती है, मतलब अपन को उत्साहित करते हैं, तो वो उस टाइम पे जो है अपन को बहुत ही अच्छा महसूस होता है और अपन को ये लगता है कि नहीं अपन जो लिख रहे हैं सार्थक लेखन लिख रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जाते जाते एक कविता और हाँ,
हाँ सर, मैं जो है एक किसान, मैं खुद स्वयं एक किसान हूँ और किसान के ऊपर मैं उसको उसकी उसकी उसके भावों को मैंने शब्द देने का प्रयास किया है।
बिल्कुल।
एक गीत में आप तक पहुंचा रहा हूँ। <clears throat> तपे तपे तावड़े काया थारी, तपे तावड़े काया थारी, पड़गी काली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे। सेशन सत्र जो है किसानों का, वो अभी जो गर्मी से जो आखाती जगह आती है वहाँ से स्टार्ट होता है। मैं साहब वहाँ से बंद उठा रहा हूँ। करर खरारा ऊपर नाले, करर खरारा ऊपर नाले, बरखा बरसे आशा पाले, राजा इंदर के घी बाले, इंदर देव पण दन ये टाले, काला काला बादल आवे, बिन बरस्या ही ये खड़ जावे, ढोक देवरा देव मनावे, भरू जी के जोत मंडावे, हर कद बरसे यो झिरमिर झिरमिर, कद बरसे यो झिरमिर झिरमिर, बाट नाली रे, करसा तारा भाग में क्यों फूटी थाली रे, करसा थारा भाग में क्यों। इंदर जद पानी बरसावे, करसो हिवड़ा में, करसो हिवड़ा में हरसावे, मूंग पड़ी खेता में बावे, मक्का सोयाबीन उगावे, उड़द मूंग को बीज पकायो, थोड़ो ज्वार बाजरो बायो, चावल पर भी मनड़ो आयो, पौध त्यार कर धान लगायो, रात रात भर जागे करसो, रात रात भर जागे करसो, करे रुखाली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे। फसला पगा चाल बा लागी, खेता में हरियाली छागी, बढ़ती बढ़ती गोडा आगी, हिवड़ो हुम गयो चिंता भागी, पणकर देखो यो गठ जोड़ो, लेरा लेरा उग्यो कजोड़ो, फसला में बनतो यो रोड़ो, दवाई करी न होयो मोड़ो। धन आवेगा सूड़ा, किसान एक आशा पालता है, धन आवेगा सूड़ा मन में आशा पाली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी थाली रे।
ऊंदाड़ा की फसल उगाई, गेहूं चना और सरसों बाई, अलसी खेता में अलसाई, धनिया की सोरम गरणाई, फूल पाक अब फलियां आगी, दानों पड़र पाक बालागी, करसा की तकदीरा जागी, काटण आगी भागी भागी। पर उसकी सबसे पीड़ा देखो आप, सबसे बड़ी पीड़ा कि मोल मले न पूरो, मोल मले न पूरो, बीचे ऊंडी खाई रे, करसा थारा भाग में क्यों फूटी ताली रे। अगला बंद देखे, मौसम बेरी घात लगावे, आसमान आफत बरसावे, गड़ा कांकरा जद ए आवे, फसला न चौपट कर जावे, करसा सू सब करता घाता, सगो कदी न बण्यो विधाता, उमर बीतती फोड़ा पाता, कदी न आवे ऊके साता। हर करसा पे जे आती आफत, करसा पे जे आती आफत, कुण ने टाली रे, करसा तारा भाग में क्यों और अंतिम मन निवेदन कर रहा हूँ गीत का। <clears throat> हाकम अहलकार दुतकारे, पटवारी आछो फटकारे, मंडी में बोपारी मारे, बोले थसू सब तू कारे, खाद बीज में हुई उधारी, ऊपर सूखागी बीमारी, साहूकार को कर्जो भारी, कुण समझे लाचारी थारी। हर खीने मांडी रे तकदीरा, खीने मांडी रे तकदीरा, सब सुनाली रे, करसा तारा भाग में क्यों फूटी थाली रे। अभी गर्मी का मौसम है और जब कभी-कभी इस तरह की परिस्थितियां बन जाती है कि पानी नहीं बरसता, किसान खेत को आज जो के तैयार कर लेते हैं, सब तरफ जो है बहुत त्राई त्राई मच जाती है। तो मैं बादल से अरदास करते हुए एक छोटा सा गीत है, ज़्यादा नहीं। <clears throat> काला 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 बादला तू पानी बरसा दे, अरज काला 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 बादला तू पानी बरसा दे, व्याकुल जीव जनावर सगला सबको मनड़ो हरसा दे। हर कद बरसे गो झिरमिर झिरमिर धरती प्यासी सारी, कद बरसे गो झिरमिर झिरमिर धरती प्यासी सारी, थारी अगवाणी में कोयल गीत सुरीला गारी, अरे मोर बोल रिया मेहा मेहा बाट नाल रिया तारी, काला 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 बादला तू पानी बरसा दे, व्याकुल जीव जनावर सगला सबको मनड़ो हरसा दे।
चार महीने तक साहब इस धरती को तपना पड़ता है। उसके बाद फिर बरसात का महीना आता है। बात करने का प्रयास किया है कि चार महीना तप्यो उंधाड़ो, चार महीना तप्यो उंधाड़ो, चौमासो यो आग्यो। चार महीना तप्यो उंधाड़ो, चौमासो यो आग्यो। सोर्यो छे यो इंदर राजा, नंदरा सुन जाग्यो। अरे आंधी बादल, आंधी अंदर की लारा तू आगे आगे भाग्यो। काला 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 बादला तू पानी बरसा दे। व्याकुल जीव जनावर सगड़ा सबको मनड़ो हरसा दे। हम बिल्कुल रोज आस लगाते हैं कि अब तो पानी बरसेगा, अब तो पानी बरसेगा, बादल निकल जाते हैं। मैं इस बंद के माध्यम से कहने का प्रयास कर रहा हूं कन्नत कही मास लगावा थारी आडी नाला, मत तरसावे मत भरमावे फेरा थारी माला। हर तू बरसे तो गांव गोई रे बोरी शक्कर गाला। काला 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 बादला तू पानी बरसा दे। व्याकुल जीव जनावर सगड़ा सबको मनड़ो हरसा दे। और नदी तालाब वगैरह पोखर जो रीत जाते हैं तो उस संदर्भ में बात करने का प्रयास किया है कि उमड़ घुमड़ कर बरस बादला आवे नंद्या नाला, उमड़ घुमड़ कर बरस बादला आवे नंद्या नाला। ताल तलैया भर जावे तो लागे रे रूपाला। अरे खोल किवड़िया हिरदा की तू क्यों जुड़ महलिया ताला। काला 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 बादला तू पानी बरसा दे। व्याकुल जीव जनावर सगड़ा सबको। और अंतिम बंद निवेदन कर रहा हूँ। <clears throat> किसानों ने पूरा खेत वगैरह हाथ जोक के बिल्कुल तैयार कर रखा है और वो केवल आस लगा रहे हैं। तपी रूहणी करी हाकणिया खेत पड़िया अब कोरा, तपी रूहणी करी हाकणिया खेत पड़िया अब कोरा। घास फूस न हुग्यो कजोड़ो भूंडी मेरिया धोरा। हर तू बरस तो करा, तू बरस तो करा बावण्या बीज खेत में ओरा। काला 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 बादला तू पानी बरसा दे। व्याकुल जीव जनावर सगड़ा सबको मनड़ो हरसा दे।
ये थे हमारे साथ मायड़ भाषा के कवि रविंद्र बीकावत जी। रविंद्र बीकावत जी ने मायड़ भाषा में किसानों की समस्या, प्रकृति की जो प्रकृति का जो दोहन है और पर्यावरण पर संदेश देने का इनके रचनाओं में एक बहुत खूबी है। इनका मानना है कि इनका जो काव्य संकलन मायड़ भाषा में एक पुस्तक के रूप में जल्दी आपके सामने आने वाला है, जो प्रेरणादायी होगा। आज ये हमारे स्टूडियो में पधारे, आपका बहुत
आपका बहुत बहुत <laughs> धन्यवाद साहब, आपने मुझे आमंत्रित किया है यहाँ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।